गुड मॉर्निंग गाइस, मैं हूं सुनील विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं SK vlogs Farming Life. तो गाइस फिलहाल सीन कुछ ऐसा है कि हमने कल लहसुन वगैरह फोड़ने की जो प्रक्रिया है वो लगाई थी। तो गाइस ये आप देख पा रहे हैं, हमने इस पर फोड़ाई वगैरह चालू की थी कल। तो गाइस उसे लहसुन को बोने से पहले फोड़ते हैं। तो कल हमने जितनी फूटी थी हमसे वो फोड़ दी थी और थोड़ी इस पर रह गई थी, तो वो हमने यहीं पर जो ये हमारा दिख रहा है खाली, इसमें ही ढक दी थी, इसको उड़ा दिया था ताकि ओस वगैरह में वो ज़्यादा इसमें नमी ना आए। और सुबह होते ही इसे वापस खोल दिया क्योंकि रात भर की गर्मी से ये अंदर भी नमी वगैरह हो जाती है गाइस। हाँ तो गाइस अभी आपने पिछले व्लॉग में देखा होगा कि हमने रासायनिक खाद, ये जो हमारा सिंगल सुपर फास्फेट होता है वो फेंका था, वो उड़ाया था ताकि हमारा उपजाऊपन बन जाए। तो ऊपर सरफेस पे फेंक दिया था। तो सरफेस पे फेंकने के बाद अब हमें उसे ज़मीन के अंदर ले जाना है, थोड़ा मिला के रखना है। तो हमें अब बखराई करनी होगी पंजे से ऊपर ऊपर, ताकि हमारा खेत भी समान हो जाए, एक समान प्लेट बन जाए बिल्कुल। क्योंकि गाइस पानी वगैरह गिर गया था, तो पानी में पहले अगर नहीं गिरता तो हमें रेलाई करनी पड़ती ताकि अच्छी नमी बन जाए गेहूं बोने के लिए। और अब पानी गिर गया है तो कोई बात नहीं गाइस, अब अच्छी नमी है खेत में। तो अब हम खाद को मिला देंगे खेत में, ऊपर ऊपर पंजा फेर कर वो प्लेट बना देंगे, उसके बाद गेहूं बोएंगे। तो गाइस आज हमारे जो बखरने की प्रक्रिया है पंजे से वो देखिए, चलिए चलते हैं। हाँ तो गाइस फिलहाल सीन कुछ ऐसा है कि आप देख रहे हैं कि हम हमारे पशुओं के लिए घास काटने आए हैं। तो गाइस इसके साथ साथ हम ये जो गांव में बोलते हैं दालदर वगैरह साफ भी करते हैं, जो अदर खरपतवार होता है उसे भी साफ़ करते हैं, झाड़ी वगैरह। तो गाइस आप साफ़ करते टाइम ये ध्यान दीजिएगा कि इसमें जो शहद वगैरह टाँटी वगैरह होती है तो उससे ज़रा बचकर रहिएगा, क्योंकि ये अपने अपने छते पर जैसे ही खतरा महसूस करती है, अटैक करती है और काट खाती है थोड़ा बहुत। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ उसका कुछ, ये साफ़ सफाई भी ज़रूरी होती है, हम रोज़ करते हैं गाइस ये।
बोल देता।
हाँ तो गाइस आप ये देख सकते हैं, इसे टाँटी बोलते हैं गांव में। ये शहद में जो मक्खियाँ रहती है कुछ उसी प्रकार रहती है। तो गाइस ये अब हम जब दालदर वगैरह साफ़ करते हैं तो ये पत्तों में नीचे चिपकी होती है, तो ये हमेशा इससे बचकर रहिएगा क्योंकि इस टाइम ये ज़्यादातर मात्रा में पाई जाती है।
हाँ तो गाइस अभी आपने मुझे देखा घास वगैरह काटते हुए हमें, और हमने आप ये देख सकते हैं कि हम ये भारा वगैरह तो ले आए हैं, हमने पटक दिया है। ये दोपहर में हम लाखेंगे। तो गाइस अब हमारा काम शुरू होता है बखराई का, तो चलो चलते हैं बखराई करने।
फिर तो हम कलेक्टर बन के लौटते हैं। कोटा जाएगा मोड़ा पढ़ने कोटा, लगातार 15 साल। और भैया मोड़ा मोड़ा ज्यादा पढ़ दो। दो चार रिश्तेदार बुला के आए, मोड़ा तो बोले समझदार रिश्तेदार तो सियाने होंगे तो के साल अगर मोड़ा से एक गिलास ज्यादा पड़ी बहू है तो घर का ताला लगा के जितना बाप ने अंदाज करो यार बेटा बहुत पढ़ा लिखा है, संस्कार भी है। मम्मी की तबीयत खराब है, तो चिताई सुनाओ।
हाँ तो गाइस आप देख रहे हैं हम पंजा वगैरह छोड़ रहे हैं, क्योंकि आज की जो हमारी ये पंजे की बखराई वगैरह है, हमारी हकाई जोताई है, वो फाइनली कंप्लीट हो गई है। तो।
हाँ तो गाइस फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे मम्मी जो लहसुन का थोड़ा बहुत कचरा बाद का जो बचता है वो समेट रही है। तो गाइस फ़िलहाल तो सीन कुछ ऐसा है कि सूरज ढल गया है और हमारे जो हकाई जोताई का जो काम था वो भी पूरा हो चुका है। मैंने सुबह कहा था आपको कि हमारा खेत एकदम प्लॉट जैसा बन जाएगा। देखिए एकदम चकाचक। हकाई का तो काम ख़त्म हो गया है, लेकिन अब डायरेक्ट बुआई करेंगे। और हमारा जो खाद वगैरह था वो भी आप देखिए गाइस, वो भी अच्छी तरीके से मिल चुका है। ये आप देख सकते हैं खेत बहुत अच्छी तरीके से बन गया है। तो गाइस फ़िलहाल आज के लिए बस इतना ही। आप व्यू देख सकते हैं हमारे खेत पे का। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे सारे नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Good bye, see you soon next vlog.